हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में Physical education से रिलेटेड कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी tgt और pgt के एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज के जो क्वेश्चन स्टार्ट किए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सीरीज के हिसाब से क्वेश्चंस लिए गए हैं। कोशिका का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? ये टॉप, टॉप 20 क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में आपको मिलेंगे। कोई सा भी प्रैक्टिस सेट उठाइएगा, उसमें अगर यहां से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आपको अवश्य मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, कोशिका का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? साइटोलॉजी, मायोलॉजी, ऑर्थोलॉजी या फिर इनमें से सभी। बताइएगा कोशिका का अध्ययन जो है किसके अंतर्गत किया जाता है। तो राइट आंसर किस ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा, कौन सा उत्तर इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 41। इसके पहले आप लोगों को 1 से 40 तक क्वेश्चंस कंप्लीट किए जा चुके हैं। बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। साइटोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा। कोशिका का अध्ययन की बात की जाए तो क्या हो जाएगा, साइटोलॉजी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। संधियों का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? जो संधियां हैं उसका अध्ययन जो है किसके अंतर्गत किया जाता है? ऑर्थोलॉजी, मायोलॉजी, सेरोलॉजी या फिर नेफ्रोलॉजी। संधियों के अध्ययन की बात की जा रही तो राइट आंसर यहां पे किसके साथ रिलेट करेगा? तो उत्तर जो हो जाएगा क्या होगा, डी ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा, सी ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन होगा या फिर ए ऑप्शन होगा, बताइएगा। और यह पार्ट नंबर आपका है 326। इसके पहले के अगर वीडियोस आप लोगों ने नहीं देखे तो यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by pankaj sir, part 11 से लगाकर पार्ट नंबर 326 तक सभी वीडियोस आपको वहां पर एक साथ में मिल जाएंगे। उन सभी वीडियोस को आप एक से दो बार अवश्य देखिएगा, उसका बेनिफिट कहीं ना कहीं आपको अवश्य देखने के लिए मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्या होगा, आर्थोलॉजी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है? जो ऊतक है उसका अध्ययन क्या कहलाता है, क्या बोलेंगे? सेरोलॉजी बोलेंगे, हिस्टोलॉजी बोलेंगे, मायोलॉजी यहां पे होना चाहिए और डी ऑप्शन है इकोलॉजी। बताइए 43 most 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 important question. इस जो टॉप 20 क्वेश्चन है यहां से आपका एक ना एक क्वेश्चन अवश्य एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। प्रैक्टिस सेट्स में भी सामान्यतः ये क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है, तो किसके साथ में रिलेट करेगा, बता दीजिएगा इसका राइट आंसर। सेरोलॉजी हो जाएगा क्या, या फिर हिस्टोलॉजी होगा, मायोलॉजी होगा या फिर इकोलॉजी होगा। उत्तर क्या हो जाएगा? राइट आंसर जो रिलेट करेगा 43 का बी ऑप्शन हो जाएगा, हिस्टियोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव कर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर आ गया 44। प्लाज्मा का अध्ययन किया जाता है किसके अंतर्गत? हाइजीन, कॉर्नियोलॉजी, मायोलॉजी, मायोजाजी लिखा हुआ है, मायोलॉजी होना चाहिए, नेफ्रोलॉजी। बताइए जो प्लाज्मा का अध्ययन है ये किसके अंतर्गत किया जाता है? तो यहां पे जो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सेरोलॉजी के साथ में रिलेट कर जाएगा। इसको ध्यान रखिएगा, सेरोलॉजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ये हो जाएगा इसका सही उत्तर, यानी सेरोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे ऑप्शंस आपका उसमें दिया नहीं है। ये कॉर्नियोलॉजी जो लिखा है यहाँ पे सेरोलॉजी सर लिख रहे थे, इसको यहाँ पे उन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, तो सेरोलॉजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। प्लाज्मा का अध्ययन की बात की जाए तो किसके अंतर्गत रिलेट कर जाएगा? सेरोलॉजी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर आ गया 45। हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है? अब बताइए जो हड्डियां हैं इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं? ए, बी, सी या फिर डी ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा? Nine six two one eight one nine two zero nine. जो भी हमारे पेड ग्रुप से जुड़ना चाहता है कांटेक्ट करके पेड ग्रुप से जुड़ सकता है nine six two one eight one nine two zero nine पर। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपको टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएंगी, साथ में आपको जो मॉक टेस्ट दिया जाता है वीकली वो मिलेगा, और साप्ताहिक के साथ आपको जो पीडीएफ दी जाती है ग्रुप में वो मिलेंगी, और उसके बाद आपका जो मैराथन CLASSES होंगी वो भी आप लोगों को दी जाएंगी एग्जाम की डेट आने से एक से डेढ़ महीने पहले। उसका लिंक आप लोगों को ग्रुप में दे दिया जाएगा। तो उसकी CLASSES अभी आप लोग को नहीं दी जाएंगी, एग्जाम के पहले वो CLASSES सारी मिलेंगी, और जितने भी क्वेश्चन है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग वो सारे क्वेश्चंस आपको वहां पर दिए जाएंगे। तो जिसको भी ऐड होना है वहां पे ऐड हो सकता है nine six two one eight one nine two zero nine पर। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे भी कर सकते हैं, किसी दूसरे के द्वारा भी पेमेंट कराकर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्या होगा, क्योंकि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए एक सही रणनीति की जरूरत होती है और सही तरीके से आगे बढ़ने की जरूरत होती है, तब जाके वो सिलेबस कवर होता है। क्योंकि एक दिन में कोई नहीं सीख सकता है, ना ही आपको डेली सौ क्वेश्चन अगर हम देना स्टार्ट कर दें उसमें भी आप नहीं सीख। एक सिस्टमैटिक तरीके से आपकी तैयारी कराई जा रही है, उसी तरीके से आपको सारा सिलेबस कवर कर दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45 आंसर क्या होगा? ऑस्टियोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 46 मस्तिष्क का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? साइटोलॉजी, मायोलॉजी, क्रोनियोलॉजी, कीमोथेरेपी। 46 का राइट आंसर बताइएगा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी ऑप्शन क्रोनियोलॉजी के साथ में रिलेट कर जाएगा, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं, केंद्रक का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? 47 यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा, एक से दो बार वीडियो अवश्य देखिएगा क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आते हैं। केंद्रक का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है?
2018 से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग को दिए जा चुके हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और भी जो क्वेश्चन होंगे नेक्स्ट वीडियोस में वो भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। राष्ट्रमंडल खेल 2018 के क्वेश्चंस दिए जा चुके हैं, इसके पहले कि दो वीडियोस में, दो से तीन वीडियोस में वो क्वेश्चंस दिए गए हैं। बताइएगा केंद्रक के अध्ययन की बात की जा रही है, किसके साथ रिलेट करेगा? क्रायोलॉजी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ए उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, most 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 important question, physical education के साथ साथ ये अन्य वनडे एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। हृदय का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? यूपी ट्रिपल एस सी में ये कई कोई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है जो एग्जाम आयोग के द्वारा कराया जाता है। तो बताइए यहां पे आप लोगों के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि Physical education में Anatomy से रिलेटेड क्वेश्चन ना पूछे जाए तो पेपर आपका बन ही नहीं सकता। तो Anatomy से क्वेश्चन आना मस्ट होता है। तो हृदय का अध्ययन बताइएगा किसके अंतर्गत किया जाता है? कार्डियोलॉजी, मायोलॉजी, हाइड्रोथेरेपी या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर है 48, इसका राइट आंसर किस ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा? बहुत ही important, most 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 important question है। आंसर जो हो जाएगा आपका कार्डियोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जिसने भी ए ऑप्शन क्लिक किया उसका उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं। सौंदर्य शास्त्र का अध्ययन क्या कहलाता है? जो सौंदर्य शास्त्र है इसका अध्ययन क्या कहलाता है, क्या बोलेंगे? इसका राइट आंसर किस ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे बताइएगा। न्यूरोलॉजी बोलते हैं, मायोलॉजी बोलते हैं, एस्थेटिक्स बोलते हैं, या फिर डी ऑप्शन है, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर है 49 और तैयारी आप लोग करते रहिएगा, कंटिन्यूटी अवश्य बनाए रखिएगा क्योंकि सफलता प्राप्त करने के लिए कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है। तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, एस्थेटिक्स के साथ में रिलेट करेगा, सी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Anatomy का अध्ययन किसमें किया जाता है? किसके अंतर्गत Anatomy का अध्ययन किया जाता है? शरीर संरचना विज्ञान में किया जाता है, केंद्रक के अध्ययन में किया जाता है, हृदय का अध्ययन में करते हैं, या फिर कोशिका का अध्ययन में करते हैं Anatomy का अध्ययन, क्योंकि आपके एग्जाम में Anatomy से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब बता दीजिएगा इसका अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाएगा, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी होगा, सी होगा, डी होगा या फिर ए ऑप्शन होगा। कौन सा राइट आंसर होगा? ए ऑप्शन के साथ में उत्तर रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही होगा। इसके पहले के वीडियोस देखने के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by Pankaj sir, part 11 से लगाकर पार्ट नंबर 326 आज तक के जितने भी वीडियोस अपलोड किए वो सारे वीडियोस आपको वहां पर मिल जाएंगे। उन वीडियोस को आप एक से दो बार, तीन बार, जितना भी समय आपके पास है उन वीडियोस को देखिएगा। उससे आपके जितने भी प्रैक्टिस सेट मार्केट में अवेलेबल हैं आप देखिएगा। अगर 125 का प्रैक्टिस सेट बना हुआ तो आपको 70 से 80 क्वेश्चन यहां से मिल जाएंगे। तो राइट आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 51।
उत्तर जो हो जाएगा, मायोलॉजी की बात की जा रही तो मांसपेशियों के अध्ययन से रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रहा लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार विजिट करना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जिसको भी पेड ग्रुप से जुड़ना है कांटेक्ट करके हमारे व्हाट्सएप नंबर पर पेड ग्रुप से तुरंत जुड़ सकता है। Nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके आप लोग पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। 52 का राइट आंसर क्या होगा? नेफ्रोलॉजी का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। गुर्दे के अध्ययन से रिलेट करता है, मस्तिष्क के अध्ययन से संबंधित है, हृदय के अध्ययन से रिलेट करता है, फिर केंद्रक के अध्ययन से रिलेट करता है। बताइए, अभी आपने हृदय से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा गया था वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो ध्यान रखिएगा आप लोग। तो यहां पे जो राइट आंसर होगा, नेफ्रोलॉजी की बात की गई 52 में गुर्दे के अध्ययन के साथ में रिलेट करेगा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर 53, शरीर की ऊंचाई मापने के यंत्र का, का क्या नाम है? कौन सा यंत्र है जिसके द्वारा शरीर की ऊंचाई को मापा जाता है? क्वेश्चन नंबर है 53, skin fold caliper, weighing scale या फिर स्टेडियोमीटर या फिर ट्रेडमिल, बताइए। और कम्युनिटी पर जो भी क्वेश्चन सर के द्वारा अपलोड किए जाते हैं उन क्वेश्चंस को आप लोग देखते रहिएगा। अगर किसी क्वेश्चन में आपको आंसर नहीं आता तो उसको आप लोग कहीं ना कहीं से सर्च करिएगा, क्योंकि कम्युनिटी पर अगर क्वेश्चन दिया जा रहा है तो उसके लिए आप थोड़ी सी मेहनत कर सकते हैं, तो सर्च करिएगा, उसका आपको आंसर कहीं ना कहीं से मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53 का जो राइट आंसर होगा, शरीर की ऊंचाई मापने के यंत्र को क्या बोलते हैं? तो ये क्या होता है? स्टेडियोमीटर के साथ में रिलेट कर जाएगा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, सी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं, कमर और नितंब के मध्य के अनुपात किसके द्वारा निकाला जा सकता है, निकाला जाता है? क्वेश्चन दिया हुआ है, ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा, ए बी सी और डी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन राइट आंसर होगा बताइएगा, किस ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा? डी ऑप्शन यहां पे राइट आंसर हो जाएगा, डी उत्तर सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आप लोगों ने, बहुत से बच्चों ने बी ऑप्शन क्लिक किया था, लेकिन राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी उत्तर के साथ में रिलेट करेगा, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोड़ के पास स्थित दो सीधे अंगों के मध्य कोण मापने के यंत्र कौन सा है? कौन सा यंत्र माप है बताइएगा, जोड़ के पास स्थित दो सीधे अंगों के मध्य कोण को मापने के लिए बताइए। और आपको मेहनत ज्यादा से ज्यादा करनी, क्योंकि जब आप आगे बढ़ते तो आपको पीछे करने के लिए कोई ना कोई आगे अवश्य आता है, इसलिए आप उसकी चिंता ना करते हुए आप कंटिन्यू पढ़ाई करिएगा और सही तरीके से पढ़ाई करिएगा, टेंशन फ्री होकर पढ़ाई करिएगा। आपका जो तैयारी है, तैयारी करने के लिए आपका जो सिलेबस निर्धारित किया गया आयोग के द्वारा, उसकी तैयारी आपकी अच्छे से हो सकेगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर है 55, बताइए।
Goniometer, skin fold caliper, treadmill या फिर वेस्ट हिप। बताइए 55 किस ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा? बहुत जबरदस्त, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, गोनियोमीटर हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं 56, क्योंकि जिस टाइम पे आप अगर आराम कर रहे हैं तो उस टाइम पे कोई ना कोई पढ़ रहा होगा, ये ध्यान रखिएगा। कंपटीशन का लेवल इस समय बहुत बढ़ गया है, उस कंपटीशन को बीट करने के लिए आपको बहुत अच्छे से मेहनत करनी पड़ेगी और वो मेहनत आप लोग कर सकते हैं, आप सभी के अंदर क्षमता है, बस उस मेहनत को इस बार करिएगा, आपके हाथ में नौकरी होगी। क्योंकि गवर्नमेंट जॉब के लिए इस बार ना ही इंटरव्यू है, ना ही इसमें नेगेटिव मार्किंग रखी गई, तो सबसे गोल्डन चांस है यूपी tgt के लिए एग्जाम क्वालिफाई करना। तो फेफड़ों की क्षमता किसके द्वारा मापी जाती है? तो ये जो मापी जाती है स्पायरोमीटर के द्वारा मापी जाती है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, डी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैविक क्षमता किसके द्वारा मापी जाती है? आप बताइएगा जो जैविक क्षमता है वो किससे रिलेट करेगी? स्पायरोमीटर, गोनियोमीटर, पोंडरल इंडेक्स या फिर ट्रेडमिल। जैविक क्षमता की बात की जा रही है, ए बी सी या फिर डी ऑप्शन। राइट आंसर तुरंत आना चाहिए, क्या होगा? डी ऑप्शन होगा, ट्रेडमिल हो जाएगा क्या, या फिर पोंडरल इंडेक्स होगा, या फिर गोनियोमीटर होगा, या फिर स्पायरोमीटर होगा। अब आप लोग को थोड़ा सा टाइम भी बीच में दिया जाता है कि आप उतनी देर में आंसर क्लिक कर दें। तो राइट आंसर आपने जो क्लिक किया होगा, क्या ऑप्शन क्लिक किया है? ए ऑप्शन, जिसने भी राइट आंसर किया है उसका सही हो जाएगा, ए उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, स्पायरोमीटर कितने प्रकार का होता है? जो स्पायरोमीटर वो कितने प्रकार का होता है? एक, दो, तीन या फिर चार प्रकार का। बताइए स्पायरोमीटर जो होता है वो कितने टाइप्स का होगा? वन, टू, थ्री या फिर फोर? उत्तर बताइएगा। पार्ट नंबर है 326। वीडियो पसंद आ रहा तुरंत लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। शेयर भी करिएगा वीडियो, जितने भी आपके Physical education के ग्रुप्स बने हुए हैं, जो भी आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स जो भी तैयारी करते हैं Physical education से रिलेटेड, उन तक इस वीडियो को पहुंचाइएगा, जिससे उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। क्वेश्चन नंबर 58 जो उत्तर रिलेट करेगा 2 के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वसा रहित शरीर के भार का मापन किस यंत्र के द्वारा किया जाता है? किस यंत्र के द्वारा किया जाता है आप बताइएगा। Skin fold caliper, goniometer, spirometer या फिर डी ऑप्शन है बोर्ड पॉड। बताइए यहां पे कौन सा राइट आंसर होगा? वसा रहित शरीर के भार का मापन। अब ये किससे रिलेट करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार ये प्रैक्टिस सेट्स में आपको क्वेश्चन मिला होगा। और DSSSB का अगर आपने प्रैक्टिस सेट सॉल्व किया, यूपी tgt का प्रैक्टिस सेट सॉल्व किया और उत्तराखंड एलटी ग्रेड का अगर आपने प्रैक्टिस सेट सॉल्व किया तो वहां पे ये क्वेश्चन आपने अवश्य देखा होगा। उत्तर भी आपने सही क्लिक किया होगा, राइट आंसर होगा स्किन फोल्ड कैलिपर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही हो जाएगा। आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, हृदय दर की गति को किसके द्वारा मापा जाता है? आप बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हृदय दर की गति को किसके द्वारा मापा जाता है? बताइए जल्दी से राइट आंसर किस ऑप्शन के साथ रिलेट करेगा। जिसको भी हमारे पेड ग्रुप से जुड़ना है nine six two one eight one nine two zero nine, payment आपको इसी नंबर पर करना है। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम या फिर अकाउंट पे भी कर सकते हैं, या फिर आप किसी दूसरे के द्वारा भी पेमेंट कराकर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट करना होगा। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपका वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको नोट्स मिल जाएंगे, उसके बाद में आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा और जितने भी फैसिलिटीज हैं वो ग्रुप में आपको दी जाएंगे एग्जाम्स तक। एग्जाम के एक से दो दिन पहले तक भी आप लोग को वो फैसिलिटीज मिलती रहेंगी और जो मैराथन क्लासेस होंगी वो भी वहां पर मिलेंगी, लेकिन उसका एक टाइम हमने निश्चित किया है, उसी टाइम पे वो क्लासेस आपको प्रोवाइड की जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 60 देख लेते हैं, हृदय दर की गति को किसके द्वारा मापा जाता है? तो ये किसके द्वारा मापा जाता है? स्टेथोस्कोप के साथ में रिलेट करेगा। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, ए उत्तर सही होगा। आज के इस वीडियो में बहुत से बच्चों के 20 बाई 20 भी मार्क्स आए होंगे। अगर आपके 20 बाई 20 मार्क्स आ रहे हैं तो आप लोग और थोड़ी सी मेहनत करिएगा और आने वाले एग्जाम्स के लिए आपको हर तरीके के क्वेश्चंस के लिए अपने को प्रिपेयर करके रखना है, जिससे आप उस एग्जाम को क्रैक कर सकें। एक बार इसका रिवीजन करा देते हैं 60 से आपको जितने भी क्वेश्चन आज कराए गए हैं। हृदय दर की गति को किसके द्वारा मापा जाता है? स्टेथोस्कोप हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर है 59, वसा रहित शरीर के भार का मापन किस यंत्र के द्वारा किया जाता है? अभी आपको बताया है स्किन फोल्ड कैलिपर के साथ में रिलेट कर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58 है, स्पायरोमीटर कितने प्रकार का होता है? तो ये कितने प्रकार का होता है? टू टाइप्स का होता है, बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, जैविक क्षमता किसके द्वारा मापी जाती है? तो जैविक क्षमता जो किसके साथ रिलेट कर जाएगी? स्पायरोमीटर के साथ में रिलेट करेगी, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 56, फेफड़ों की क्षमता किसके द्वारा मापी जाती है? तो फेफड़ों की क्षमता जो है स्पायरोमीटर के साथ रिलेट कर जाएगी, डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 55, जोड़ के पास स्थित दो सीधे अंगों के मध्य कोण मापने के यंत्र कौन सा? कोण मापने का यंत्र कौन सा होगा? गोनियोमीटर के साथ में रिलेट कर जाएगा, यानी ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 54 है आपके स्क्रीन पर, कमर और नितंब के मध्य के अनुपात किसके द्वारा निकाला जाता है? वेस्ट हिप अनुपात हो जाएगा, इसका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 53 है, शरीर की ऊंचाई मापने का यंत्र कौन सा, शरीर के ऊंचाई मापने का यंत्र कौन सा हो जाएगा? स्टूडियो मीटर के साथ में रिलेट कर जाएगा, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 52 है आपकी स्क्रीन पर, नेफ्रोलॉजी का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो ये गुर्दे के अध्ययन से रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 51 देख लेते हैं, मायोलॉजी का अध्ययन किसमें किया जाता है? मायोलॉजी किससे रिलेट कर जाएगा? ए ऑप्शन मांसपेशियों के अध्ययन के साथ में रिलेट करेगा, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 50 देख लेते हैं, Anatomy का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो Anatomy का अध्ययन शरीर संरचना विज्ञान में किया जाता है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49, सौंदर्य शास्त्र का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाता है? ये हो जाएगा एस्थेटिक्स के साथ में रिलेट करेगा, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 48, वन मिनट, हृदय का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? हृदय का अध्ययन जो है वो किसके अंतर्गत किया जाता है? ये हो जाएगा आपका कार्डियोलॉजी से रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 47, केंद्रक का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो केंद्रक का अध्ययन जो किया जाता है क्रायोलॉजी से रिलेट कर जाता है, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 46, मस्तिष्क का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? मस्तिष्क बताइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? क्रोनियोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 45, हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है? 45 नंबर का ये ऑस्टियोलॉजी कहलाता है, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 44, प्लाज्मा का अध्ययन किससे रिलेट करता है? ये किससे रिलेट कर जाएगा? यहाँ पे ऑप्शन गलत है, सैरोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा, सैरोलॉजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सी यहाँ पे सैरोलॉजी कर लीजिएगा, एबीसीडी में से यहाँ पे कोई ऑप्शन सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं 43, 43 क्या दिया हुआ है? ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है? ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है? यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा हिस्टोलॉजी के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, संधियों का अध्ययन क्या कहलाता है? 42, तो ये क्या कहलाएगा यहाँ पे? ऑर्थोलॉजी के साथ में रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आज का लास्ट है, फर्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का अध्ययन किसके अंतर्गत होता है? तो ये होता है साइटोलॉजी से रिलेट कर जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसके पहले कि हमने आपको 40 तक क्वेश्चंस कल ही कंप्लीट करा दिए थे। तो ये थे आज के कुछ most important top 20 question. Video पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जिसको भी हमारे पेड ग्रुप से जुड़ना nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट करके हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकता है। फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट करना होगा, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम या फिर अकाउंट पे भी कर सकते हैं, किसी दूसरे के द्वारा भी पेमेंट कराकर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। नए वीडियो मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में।